नमस्कार, आप देख रहे हैं खबर इंडिया। मैं हूँ आपके साथ पूजा। आइए रुक करते हैं आज की खास खबरों की ओर। इंदौर में फर्जी एडवाइजरी कंपनी की आड़ में पैसे दोगुना कर लोगों को प्रलोभन देकर ठगी करने वाले फरार चल रहे आरोपी को एसटीएफ पुलिस ने गिरफ्तार किया है। दरअसल इंदौर एसटीएफ पुलिस ने विगत पिछले दिनों Max India research advisory firm पर छापामार कार्यवाही कर अन्य राज्यों के लोगों से ठगी करने के मामले में दो आरोपी कंपनी प्रोपराइटर अभिषेक गुप्ता और जितेंद्र सराठे को अपनी गिरफ्त में लिया था। पूछताछ में राकेश उर्फ रवि भी इस एडवाइजरी की ठगी में शामिल था, जो पुलिस की नजर बचाकर राजस्थान के नागौर भाग निकला था। राकेश फोन पर लोगों से रवि नाम से बात कर इन्वेस्टमेंट और लाभ दिलाने के नाम पर ठगी की वारदातों को अंजाम देता था। फिलहाल पुलिस की गिरफ्त में आने के बाद राकेश के बैंक अकाउंट को भी खंगाला जा रहा है। वहीं इस फर्जी एडवाइजरी कंपनी में अन्य और भी कई नाम सामने आ सकते हैं, जिसको लेकर एसटीएफ पुलिस अपनी जाँच कर रही है।
या किस मामले में फरार चल रहा था?
ये अनरजिस्टर्ड जो सेबी से अनरजिस्टर्ड जो एडवाइजरी कंपनियाँ होती है, उनके विरुद्ध लगातार एसटीएफ द्वारा कार्रवाई की जाती रही है। इसमें एक उल्लेखनीय सफलता आज एसटीएफ इकाई इंदौर को मिली है, जिसमें वर्ष 2019 में अपराध क्रमांक 18 बटे 2019 एक Max India private limited unregistered company के ऊपर शिकायत मिलने पे अपराध पंजीबद्ध किया था। इसमें एक आरोपी तभी एक साल से फरार था, जिसका नाम राकेश शर्मा था, जो रवि नाम से टेलीफोन करके इन्वेस्टमेंट कराता था और करीब इसने 10 लाख से अधिक का इन्वेस्टमेंट कराया था और इसकी काफ़ी समय से तलाश थी। ये मूल रूप से नागौर का रहने वाला था, राजस्थान का, और वहीं फरार हो गया था। तो इसको काफ़ी समय से तलाश कर रहे थे, तो इसको गिरफ्तार करने में सफलता मिली है और इससे आरोपी से को माननीय न्यायालय प्रस्तुत किया गया और वहाँ से दो दिन की पुलिस रिमांड प्राप्त हुआ है।
हाँ सर, इसके अलावा भी और कोई फरियादी मिले इस कंपनी के लिए कई तरह की?
अभी जो इसके बैंक अकाउंट हैं, बाकी सभी डिटेल्स का अध्ययन किया जा रहा है और जहाँ जहाँ से भी बैंक के अकाउंट में ये पैसा ट्रांसफ़र करते थे, ये दस गुना पैसे में रिटर्न का एक झूठा वो जो कमिटमेंट करके और लोगों को उकसा के रवि के नाम से, छदम नाम से फ़ोन करके और इस तरह दस गुना पेमेंट का एश्योरेंस दे करके ये इन्वेस्टमेंट कराते थे। तो बैंक रिकॉर्ड इत्यादि भी पुलिस ने विधिवत जो है प्राप्त किया है और उसका बारीकी से अध्ययन किया जा रहा है और जो भी इसके अतिरिक्त भी इस कंपनी में इन्वॉल्व है इस आपराधिक कृत्य पे, उसके विरुद्ध भी कार्रवाई की जाएगी।
फिलहाल अभी के लिए बस इतना ही। लगातार खबरों के लिए आप बने रहिए हमारे साथ। नमस्कार।